We are live now. Welcome to middle education. Topper series वर्ष 2024 में आपका स्वागत है। लीजिए स्टूडेंट्स, आपके सामने साइंस का लेक्चर नंबर सेकंड लेकर के आ चुका हूं। जी हां, आपने सही सुना, ऑलरेडी लेक्चर नंबर फर्स्ट अपलोड है, जिसे आप वीडियो नंबर फर्स्ट भी कह सकते हो। लगभग उस वीडियो को 5000 से ज़्यादा बच्चों ने देखा है और 2000 से ज़्यादा बच्चों ने लाइक किया है। एंड फाइनली अब आपके सामने अपलोड होने जा रहा है लेक्चर नंबर सेकंड। आइए देखते हैं विज्ञान के चैप्टर नंबर सेकंड से कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं जो कि आपके फाइनल एग्जाम में देखने को मिलेगा। ये टॉपर सीरीज का वीडियो पूरा का पूरा मैं कवर कर रहा हूं परीक्षा अध्ययन से। अगर आपके पास यही बुक है तो देन बेहतर है, नहीं है तो टेंशन की कोई बात नहीं, वो सभी क्वेश्चंस मैं यहाँ पर बता दूंगा जो तुम्हारे एग्जाम में आ रहे हैं। आप आसानी से स्क्रीनशॉट लेकर के और अपने पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हो। जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें देखने को मिलता है हमारा ब्लूप्रिंट, और आपको पता होना चाहिए कि एमपी बोर्ड पूरा का पूरा प्रश्न पत्र आपके ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग डिजाइन कर रहा है, इसीलिए आपको ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग ही पढ़ाई करनी है। हमारे लेक्चर नंबर फर्स्ट में या फिर वीडियो नंबर फर्स्ट में रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण के सात नंबर के जितने भी क्वेश्चन आंसर बन सकते थे सबको मैंने कवर किया है। एंड फाइनली ये आपका लेक्चर नंबर सेकंड होगा जिसमें कवर करेंगे अम्ल, क्षार एवं लवण, मतलब छह नंबर के सभी क्वेश्चन और आंसर को। हम प्रयास करेंगे आपके अध्याय तीन को भी कवर करें, लेकिन अगर अध्याय तीन कवर नहीं हो पा रहा है तो अध्याय दो के सभी क्वेश्चंस को कवर करूंगा ताकि छह में से छह नंबर तुम्हारा इस चैप्टर से आ सके। तो चलिए हम जंप करते हैं सीधे अध्याय नंबर दो की तरफ और देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस बनेंगे एंड क्या होगा सही उत्तर। तो ये रहा आपके सामने अध्याय नंबर दो, अम्ल, क्षार एवं लवण। सबसे पहले हम बेसिक स्ट्रक्चर को समझते हैं, फिर आगे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आप इस बेसिक स्ट्रक्चर को अगर समझ जाते हैं तो डेफिनेटली एक नंबर के सारे के सारे क्वेश्चंस कर जाएंगे। देखो, अम्ल की यदि मैं बात करूं तो अम्ल होता क्या है? जो आपको खाने में खट्टा लगे, चाहे आपका आम हो, इमली हो या फिर कोई भी चीज़ हो, जो आपको खाने में खट्टा लगे वही अम्ल कहलाता है। यहीं पर यदि मैं क्षार की बात करूं तो जो चीज़ खाने में आपको कड़वा लगे, है ना, जैसे कोई चीज़ होता है ना, जब खाने में कड़वा लगता है तो वो क्षार कहलाता है। और यदि मैं लवण की बात करूं तो अगर कोई चीज़ आप खाते हो तो आपको नमकीन नमकीन सा टेस्ट आता है, जैसे नमक का टेस्ट होता है, वो आपका लवण है। ये तीन चीज़ तो आप समझ गए होंगे, जो कि बहुत ही बेसिक सी बातें है। अब देखो, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा चीज़ अम्ल है, कौन सा चीज़ क्षार है और कौन सा चीज़ लवण है, और कौन सा चीज़ ना तो अम्ल है ना तो क्षार है, मतलब उदासीन है। तो सबसे पहले एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था अहिर्नियस। अहिर्नियस ने एक स्केल बनाया कि यार हम एक ऐसा स्केल बनाते हैं जिसके थ्रू अम्ल और क्षार की पहचान कर सकें।
उस स्केल का नाम था पीएच स्केल। पीएच स्केल का नाम तो सब सुने होंगे, जो जीरो से लेकर के चौदह तक होता है। और एक नंबर का प्रश्न हमेशा पूछता है कि पीएच स्केल का पैमाना कहाँ से लेकर के कहाँ तक होता है। याद रखना जीरो से लेकर के चौदह तक होता है। एक नंबर का प्रश्न आपका तैयार हो गया। अब देखो, जब सोरेनसन नामक साइंटिस्ट आए, इन्होंने पीएच स्केल का आविष्कार किया, तो उन्होंने बोला कि यार जीरो से लेकर चौदह तक तो एक स्केल बना दिए, लेकिन बीच में तो कोई ना कोई मध्य बिंदु होगा ना, तो भाई जीरो से लेकर के चौदह तक के बीच में क्या आएगा, सात। तो सात को उन्होंने इस प्रकार से बांट दिया। ठीक, आपका जीरो, ये सात, फिर आ गया आपका चौदह। उन्होंने कहा कि अगर कोई चीज़ हम जीरो से स्टार्ट करेंगे और जाएंगे आगे बढ़ते बढ़ते सात तक, और इधर जिस भी चीज़ का वैल्यू आएगा वही आपका अम्ल कहलाएगा। और अगर कोई ऐसा पदार्थ है जिसका वैल्यू सात से लेकर के चौदह के बीच आता है तो वो आपका क्षार कहलाएगा। और अगर कोई चीज़ ऐसा भी तो हो सकता है कि सात ही आए तो उसे उदासीन में काउंट करेंगे। एक इसका अच्छा एग्जाम्पल है, जो मनुष्य के शरीर में खून बहता है, रक्त, रक्त यदि तुम कभी पियोगे, खून कभी पियोगे तो देखोगे खून आपको खट्टा लगता है, मतलब खून अम्ल है और इसका पीएच मान छः होता है। इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। यहीं पर कुछ चीज़ ऐसी भी हो सकते हैं जिसका वैल्यू पीएच स्केल में सात से लेकर के चौदह तक आए। अगर ऐसा कोई तत्व है वो आपका क्षार कहलाएगा। और अगर सात ही आ रहा है एग्जैक्ट सेवन, जैसे पानी, पानी का पीएच मान सात होता है, अगर सात आ रहा है तो समझो वो उदासीन है, ना तो वो अम्ल है ना तो क्षार है, ठीक है। पानी का स्वाद तो तुमको पता ही होगा, ना तो आपको पानी खट्टा लगता, ना तो पानी आपको कसैला लगता, ना तो पानी आपको लवणीय लगता है। मतलब पानी एक न्यूट्रल है जिसका पीएच वैल्यू सात है, ठीक। तो बस इतने ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब एक डेफिनेशन पूछेगा कि अम्ल किसे कहते हैं, क्षार किसे कहते हैं, तो सुन लो। अम्ल किसे कहते हैं, जो स्वाद में खट्टे होते हैं उसे अम्ल कहते हैं। यह आपका पहला डेफिनेशन हो गया। क्षार किसे कहते हैं, जो स्वाद में कड़वा या कसैला होता है उसे क्षार कहते हैं। यह आपका क्षार का डेफिनेशन हो गया। एक और देखना, अम्ल जो होता है वो नीला लिटमस पेपर को लाल कर देता है और जो क्षार होता है वो लाल को नीला करता है। याद कैसे रखेंगे, तो एक नाम याद रखो तुम, अनिल। क्या नाम याद रखोगे, अनिल। तो अम्ल जो होता है नीला लिटमस पेपर को लाल करता है, ये याद रखना, अनिल। अम्ल नीला लिटमस पेपर को लाल करता है, यह आपका अम्ल का हो गया। और क्षार जस्ट अपोजिट, लाल को कर देगा नीला। अगर ये याद नाम रखते हो तो डेफिनेटली तुम आसानी से अम्ल और क्षार का डेफिनेशन रट पाओगे। मैं उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। अब देखो तीन क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे और तुमसे आसानी से बन जाएगा। देखना, हमारा पांचवा नंबर कह रहा है कि जल का पीएच मान क्या होता है, तो आपको पता है कि सात होता है, मतलब जल ना तो अम्ल है ना तो क्षार है। नेक्स्ट सेकंड नंबर कहता है अम्ल का पीएच मान कितना होता है, तो आपको मैंने पहले ही बताया कि जीरो से लेकर के सात तक, मतलब सात से कम जितना हो वो आपका अम्ल कहलाएगा। एक बार यदि मैं क्षार की बात करूं तो सात से अधिक। अब देख लो इसका आंसर, पहले का बी, दूसरे का ए और तीसरे का सी। देख लो आपसे बन गया ना। बस इसीलिए बोलता हूं कि एक ही चीज को अच्छे से समझते आओ, डेफिनेटली एग्जाम में तुम अच्छा स्कोर गेन करोगे।
बाकी एक नंबर के जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं सारे के सारे क्वेश्चंस आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा जाएंगे। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट कीजिए एंड वीडियो को फुल टाइम वॉच कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हम देखते हैं अम्ल किसे कहते हैं। तो ये रहा भाई साहब अम्ल का परिभाषा। वे पदार्थ जो स्वाद में खट्टे होते हैं, नीला लिटमस पेपर को लाल कर देता है, अम्ल कहलाता है। बस ये डेफिनेशन हो गया, ये तुम्हारे एग्जाम में पूछा जाएगा एंड ये आपसे बनना भी चाहिए। नेक्स्ट ऐसे ही क्षार का डेफिनेशन क्या होता है, तो देखिए क्षार वे पदार्थ जो स्वाद में कसैले कड़वे होते हैं और लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं, वो आपका क्षार कहलाता है। ये भी आपसे बन जाएगा क्योंकि मैंने आपको ऊपर ही समझा दिया। ये क्वेश्चन एग्जाम में कभी आते नहीं हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि क्या पता दो नंबर में पूछ ले। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दो नंबर के कौन-कौन से क्वेश्चंस बनेंगे। सबसे पहले आपको देखना है पीएच स्केल किसे कहते हैं। तो सिंपल सा, किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल को विकसित किया गया था जिसे कहते हैं पीएच स्केल। और जो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता होती है यही आपके अम्ल और क्षार की पहचान करके बताती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो तुम्हारे परीक्षा में आएगा, अम्लीय वर्षा से आप क्या समझते हैं। तो सिंपल सर, ऐसा वर्षा जिसमें पानी के साथ अम्ल घुल करके और बारिश करे उसे कहते हैं अम्लीय वर्षा। अब समझना ये कैसे होता है, जो कि देखो क्या होता है, हमारे गाड़ी से जैसे कि धुआं निकला, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड, जो धुआं है वो वायुमंडल में रहा और वायुमंडल जब जा करके जल बाष्प का निर्माण करता है तो उसी जल बाष्प के साथ आपका जो ध्वनि प्रदूषण होता है, सॉरी जो आपका वायु प्रदूषण होता है तो उसमें मिल जाता है और मिल करके पानी के साथ वर्षा होता है, इसे कहते हैं अम्लीय वर्षा। मतलब एकदम आसान भाषा में बताऊं तो पानी के साथ अम्ल को मिल करके और बारिश करना ही अम्लीय वर्षा कहलाता है। इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि बरसात के पहले पानी में इंसान को कभी नहीं नहाना चाहिए, वरना बीमार पड़ जाता है। और आप खुद देखे होगे कि अगर पहला बरसात हो रहा है और उसमें तुम भीग गए तो तुम्हा तुमको बुखार चढ़ना पक्का है, बुखार आएगा ही आएगा। क्यों? क्योंकि उसमें अम्ल घुला होता है पानी के साथ और बारिश होता है तो हमारे शरीर में नुकसान पहुंचाता है, कई प्रकार के रोग को भी उत्पन्न करता है। आप देखोगे एक चर्म रोग होता है जो कि चमड़ी पे होता है, स्किन पे होता है, और वो चर्म रोग केवल और केवल अम्लीय वर्षा के कारण ही होता है। इसीलिए बरसात के पहले पानी से हमेशा बचना चाहिए। अब देखो क्या होता है, वैसे तो पानी का पीएच मान सात होता है, लेकिन जब अम्लीय वर्षा होता है तो उसका पीएच मान कम हो जाता है, पाँच दशमलव छः से भी कम हो जाता है, इसलिए उसे अम्लीय वर्षा में काउंट किया जाता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। चलिए बाकी कुछ नहीं आएगा, आप इन्हें स्किप कर सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, पीतल एवं तांबे के बर्तन को दही एवं खट्टे पदार्थ क्यों नहीं रखने चाहिए। देखो, पीतल एवं तांबे के बर्तन में अगर हम खट्टे पदार्थ को रखेंगे वो रिएक्शन करके और जहर का निर्माण करेगा, पॉइजन निर्माण करेगा और हमारे पीतल और तांबे के बर्तन को काट देगा, नष्ट कर देगा। इसलिए इन बर्तन पे खट्टे पदार्थ को नहीं रखा जाता है। इवन तुम यहाँ तक ये भी देखे होगे कि अगर तुम्हारे घर में पीतल के बर्तन है, तांबे के बर्तन हैं, तो इन्हें साफ करने के लिए घर में अचार वगैरह का उपयोग करते हैं। क्यों? क्योंकि अचार होता है अम्लीय, खट्टा होता है, इससे बर्तन बहुत ही अच्छे तरीके से साफ हो जाता है और चमकने लगता है, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है। अगर आपके घर में पीतल का बर्तन है और तो तुम प्रयोग करना चाहते हो तो सिंपल सा अचार लेना, 10-15 अचार ले लेना और बढ़िया निरमा के साथ एक बार धुलना, तुम्हारे बर्तन में चमक एक अलग तरीके से उभरेगा। ऐसा लगेगा जैसे तुम नया प्रोडक्ट खरीद के लाए हो। ये तुम्हारे परीक्षा में देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, बाकी यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, आप इन्हें स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं। नेक्स्ट आपको देखना है यहाँ से आपका रहा 25 नंबर। 25 नंबर कहता है कि ताजे दूध का पीएच मान 6 होता है, दही बन जाने पर इसके पीएच मान में क्या परिवर्तन होगा, उत्तर दीजिए। एक बात बताओ, दही क्या होता है? दही होता है अम्लीय, और जब अम्लीय होगा तो सिंपल सा पीएच मान कम होगा, है ना। तो ये इस प्रकार से आंसर लिखा गया है, आप इन्हें देख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। 26 नंबर आपको प्रिपेयर करना है, जो कि मैंने समझा चुका है, तुम्हारे एग्जाम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट तुम्हारे एग्जाम में आएगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग बताइए। ठीक है, यहाँ पर तो कुछ और लिखा हुआ है, लेकिन यूज पूछेगा प्लास्टर ऑफ पेरिस का। सुन लो ध्यान से क्या होता है। तुम इंसान का हड्डी टूटते तो देखे होगे, है ना, तुम्हारे आसपास ऐसा कोई ना कोई इंसान जरूर होगा जिसकी हड्डी टूटी हो, चाहे हाथ का हो चाहे पैर का हो। जब इंसान की हड्डी टूटती है और हड्डी को जोड़ने के लिए जो हॉस्पिटल में प्लास्टर चढ़ाते हैं ना, उसमें प्लास्टर ऑफ पेरिस का ही उपयोग करते हैं, पीओपी का यूज़ करते हैं। अरे चलो हड्डी छोड़ो, अगर तुम्हारे घर होगा और तुम्हारे घर के दीवार में अगर पुट्टी होगी तो पुट्टी में जो चीज़ यूज करते हैं वो आपका पीओपी होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है। चलो ये भी नहीं देखे हो, कोई बात नहीं। तुम्हारे घर में मूर्ति जरूर होगी भगवान की, भगवान की जो मूर्ति होती है वो पीओपी अर्थात प्लास्टर ऑफ पेरिस की बनाई जाती है। तो ये भाई साहब तीन उपयोग बता दिया, सिंपल सा आपको तीन ही लिखना है क्योंकि 3 नंबर का प्रश्न देखने को मिलेगा, बाकी कुछ नहीं आएगा बेटा, आप इन्हें स्किप कर दो, कोई मतलब नहीं है टाइम पास करने से, हमारे पास समय बहुत ही कम है। आगे देखते हैं, धोने का सोडा और बेकिंग सोडा का दो महत्वपूर्ण उपयोग बताओ। सबसे पहले आपको पता तो होना चाहिए कि धावन सोडा और बेकिंग सोडा होता क्या है और इसका रासायनिक नाम क्या है। देखो यार, धोने का सोडा मतलब बर्तन धोने का सोडा मतलब बोले तो निरमा, बेकिंग सोडा मतलब खाने बनाने के लिए जो सोडा का यूज करते हैं उसे कहते हैं बेकिंग सोडा। अब इसका रासायनिक नाम कैसे याद रखोगे, एक बात बताओ, घर में खाना कौन बनाता है? बाई बनाती है, है ना। यदि आपके घर में आपकी मम्मी है, आपकी बहन है तो देन बेहतर है, नहीं है तो घर में खाना कौन बनाएगा? बाई बनाएगी। तो बाई मतलब सोड-, बेकिंग सोडा मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट, ये इसका नाम होता है। लेकिन सोडियम कार्बोनेट नाम आएगा वो आपका हो जाएगा धोने का सोडा। बाई लग जाए वो खाने का सोडा है, और जो जिसमें बाई ना लगे वो आपका धोने का सोडा है। बाकी इसका यूज़ क्या क्या होता है यहाँ पर लिखा गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। धोने का सोडा का उपयोग घरों की साफ सफाई में करते हैं और कागज और, कागज निर्माण के उद्योग में करते हैं, ठीक है। बेकिंग सोडा का उपयोग कहाँ कहते हैं? बेकरी। बेकरी मतलब होता है केक वगैरह जो बनता है ना, सब बेकरी कहलाता है, ठीक है। केक हो गया आपका, इडली हो गया, ये सब बेकरी में आता है, ठीक। तो इसका उपयोग करते हैं। और सोडा अम्ल अग्निशामक के लिए किया जाता है, मतलब कहीं आग वगैरह लग जाए तो आग को बुझाने के लिए हम बेकिंग सोडा का यूज़ करते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से ये भी कंप्लीट होता है। 2019 में पूछा गया था एंड फाइनली इस साल भी तुम्हारे परीक्षा में देखने को मिलेगा। आगे स्किप करते हैं, बाकी यहाँ से ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं तुम्हारे एग्जाम में आए। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र याद रखना, ये तुम्हारे एग्जाम में देखने को मिलेगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या होता है। तो C A S O four into one by two H two O, ये होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। बाकी स्किप कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लघु उत्तरीय में आपको पहला नंबर अच्छे से प्रिपेयर करना है, ये तुम्हारे एग्जाम में देखने को मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं, एक तगड़ा क्वेश्चन। तगड़ा क्वेश्चन क्या है? प्रबल अम्ल किसे कहते हैं, प्रबल क्षार किसे कहते हैं, दुर्बल अम्ल किसे कहते हैं, दुर्बल क्षार किसे कहते हैं, ये चीज़ तुम्हें पता होना चाहिए, ये तुम्हारे परीक्षा में आएगा। बाकी स्किप कर दो बेटा, कोई भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट यहाँ से देख लेते हैं क्या कोई बनेगा क्या नहीं, यहाँ से कुछ भी नहीं बन रहा है। देखो टाइम पास हमें नहीं करना है, हमें वही क्वेश्चन पढ़ना है जो हमारे एग्जाम में आएगा। नेक्स्ट आपको देखना है सातवां नंबर, पीओपी का उपयोग, प्लास्टर ऑफ पेरिस का चार उपयोग, जैसे कि मैंने आपको ऊपर तीन बताया, बाकी एक बार आप पढ़ लेना। नेक्स्ट कहता है अम्ल एवं क्षार में अंतर। अम्ल और क्षार को मैंने बहुत अच्छे से समझाया ऊपर, तो ये देख लेना, यहाँ पर लिखा गया है चार के चारों अंतर प्रिपेयर करना। हो सकता है कि यहाँ से आपके एग्जाम में चार नंबर का प्रश्न एक देखने को मिल जाए, ठीक है। तो इस प्रकार से जितने भी क्वेश्चंस बन सकते थे मैंने कंप्लीट कर दिया। एक दो क्वेश्चन और देख लो। यहाँ पर विरंजक चूर्ण और प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या होता है, रासायनिक सूत्र यहाँ पर लिखा गया है विरंजक चूर्ण का प्लास्टर ऑफ पेरिस का, ये तुम्हारे एग्जाम में देखने को मिलेगा। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यहाँ से बनेगा नहीं, इसलिए कोई मतलब नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर पहली बार आए हैं middle education में तो फॉलो जरूर करना। डेफिनेटली middle education हमेशा ऐसे ही कंटेंट प्रेजेंट करेगा। इस टॉपर सीरीज में आपको रियल paper, viral paper, most IMP questions ये सभी प्रोवाइड कराऊंगा, ताकि तुमको टॉप करने से कोई भी ना रोक पाए। जाते जाते एक और बता देता हूँ, ये देखो यहाँ पर यूज लिखा है बेक, बेकिंग सोडा का, ये देख लेना, पीओपी का यूज देख लेना और धावन सोडा का, ये तीनों चीज़ का देख लेना। विरंजक चूर्ण नहीं पूछता कभी, तो इस बार भी नहीं आएगा, ठीक। तो जाते जाते एक क्वेश्चन और प्रिपेयर कर लीजिए। अब जल्द ही मिलेंगे हम लेक्चर नंबर थर्ड में, जिसमें कवर करेंगे अध्याय तीन धातु और अधातु के वे सभी क्वेश्चन आंसर जो आपके एग्जाम में आएगा। मैं करता हूँ वीडियो को एंड, एग्जाम के लिए all the best, bye bye.